हलो फ्रेंड्स मसलव शब्रुसेन और वाचिंग फीजियो टॉक दोस्तो आज की वीडियो में एक ऐसे सॉफ्ट्वेर के बारे में आपको बताएंगे जो हर एक फीजियो थेरपिस्ट के पास होना बहुत जरूरी है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के जमाने में हर फीजियो थेरपिस्ट ये चाहता है कि वो अपने पेशेंट को बहतर तरीके से एक्जामिन कर सके और बहतर तरीके से उसका एक्सराइज प्रोटोकॉल बना सके तो आज की वीडियो में आपको जानकारी देंगे कि आपको क्यों Get Active Physio Software का इस्तेमाल करना चाहिए तो दोस्तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें और कोशिश करिएगा कि आप अपनी regular practice में इस software का इस्तेमाल जरूर से करें तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को दोस्तो पहले बात करते हैं कि इस software का नाम क्या है और यह software काम कैसे करता है दोस्तो इस software का नाम है Get Active Physio इस software को आप laptop पर और mobile पर दोनों ही जगे से access कर सकते हैं यह software basically करता क्या है यह एक AI software है artificial intelligence से आप अपने patient का examination कर पाएंगे उसको exercise prescribe कर पाएंगे और साथ ही उसकी recovery को track कर पाएंगे Get Active Physio के जरीए से आप patient का examination करके उसकी report जनरेट कर पाएंगे दोस्तो यह सही platform है जिससे आप अपनी practice को digitalize कर सकते हैं यह software जितना physiotherapist के लिए जरूरी है उतना ही जरूरी है patients के लिए Patients दुनिया में कहीं पे भी हो वो अपने physio से examination करवा सकते हैं इस software के जरीए आपको यह option मिलता है कि आप remotely patient का examination कर सकते हैं तो आप remotely patient का examination तो करी सकते हैं साथ ही आप patient को exercise prescribe कर सकते हैं और उसकी report generate करके आप future में उसकी जो recovery है उसको track कर पाएंगे दोस्तो इस software में AI engine है जो आपकी body mapping करता है और आपके movements को measure करता है जिसके जरीए से आप patient को examine कर पाते हो और उसको protocol based exercise prescribe कर पाते हो तो दोस्तो इस software का इस्तिमाल कैसे करना है यह अब मैं आपको समझाता हूँ तो इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ हमारी laptop की screen पर और आपको बताता हूँ कि यह software को आप किस तरीके से आसानी से इस्तिमाल कर सकते हैं सिर्फ आप अपने mobile number और OTP से आप इसके अंदर login कर सकते हैं और इस software का आप इस्तिमाल कर सकते हैं जो इसका interface है वो बहुती ज़्यादा simple है तो दोस्तो अब अपन बिना वक्त गवाए हुए चलते हैं हमारी laptop screen पर और समझते हैं यह software कैसे work करता है पर उससे पहले अगर आप इस software के बारे में ज़्यादा जान करी जाते हैं तो description box को पढ़ना बिल्कुल ना भूलें तो चलिए देखते हैं अब इस software की working कैसी है दोस्तो आपको browser में जाके web.getactivephysio.com लिखना है और यहां जाकर आपको अपने mobile number से login कर लेना है OTP-based login है यहाँ पर तो आप अपने mobile number डालेंगे तो यह open हो जाएगा यहाँ से आप अपनी basic details fill out कर सकते हैं और अपने mobile number से इस software के अंदर login कर सकते हैं उसके बाद आप इसका जिसे dashboard देख रहे हैं यहाँ से आप अपने patient को create कर सकते हैं patient login कर सकते हैं और यहाँ पर आप patient को register कर सकते हैं patient की basic details आप यहाँ पर fill out करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप करेंगे patient का basic examination तो clinical examination करने के लिए आप यह सारी details fill out करेंगे तो आपको यह action का button दिखेगा यहाँ पर आप patient का R.O.M. test कर सकते हैं जैसे ही आप R.O.M. टेस्ट पर क्लिक करेंगे, आपको patient का joint select करना है, कौन से side है वो select करना है, और आपको test start कर देना है, जैसे ही आप test start करेंगे, इसका जो AI engine है वो enabled हो जाएगा, और यहां से आप patient की जो range of motion है, उसको आप measure कर पाएंगे, तो इस तरीके से आप इस software का इस् AI engine के जरीए से जो clinical examination है वो कर पाएंगे, तो दोस्तो कुछ इस तरीके का software है, मुझे यह software बहुत पसंद आया, और मैं आप सभी लोग से request करूँगा, कि आप लोग को इस software का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, इस software का आप पूरी जानका ही चाहते हैं, तो उसके demo आप ले नीचे comment section बताना मुझे बिल्कुल ना भूलें, और ये video अगर आपको अच्छी लगी हो, तो अपने physio colleagues के साथ इस video को share करना बिल्कुल ना भूलें, thank you for watching physio talk